Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing well. तो आज मैं आई हूँ एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ के साथ। ये स्टूडेंट के लिए काफ़ी अच्छी साबित होने वाली है। आप इस न्यूज़ को ध्यान से सुनिएगा एंड समझने की कोशिश करिएगा। हम हमेशा इग्नू एंड इग्नू से रिलेटेड अपडेट्स लेते रहते हैं, जो कि एक ऑनलाइन डिस्टेंस लर्निंग प्लेटफॉर्म है। तो उसी से रिलेटेड हमें और भी इन्फॉर्मेशन लेनी चाहिए। That's why मैं UGC की एक बहुत बड़ी अच्छी गुड न्यूज़ आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि जिन बच्चे इस न्यूज़ को नहीं जानते हैं वो इसको जानें, एंड जो फ्रेश एडमिशन कराना चाहते हैं, जो अपने फ्यूचर के बारे में सोच रहे हैं एकेडमिक्स के रिलेटेड, उनको एक बेटर एंड इन्फॉर्म्ड डिसीजन लेने में सुविधा हो। That's why इस न्यूज़ को शेयर करना आपके साथ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए बात करते हैं। तो जैसा कि आपको पता ही होगा कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी NEP 2020 में लॉन्च की गई थी, अभी तक इम्प्लीमेंट नहीं की गई है, लेकिन उसमें काफ़ी सारे मेजर चेंजेस किए गए थे आ, हमारी पढ़ाई से एंड हायर एजुकेशन से रिलेटेड। तो चलिए हम जान लेते हैं कि उस न्यू एजुकेशन पॉलिसी में UGC की तरफ से ऐसी क्या न्यूज़ दी गई है Students के लिए जो हमारे लिए अच्छी साबित होगी। तो पहले ऐसा नियम था कि अगर हम कोई भी डिग्री परस्यू कर रहे हैं कि एक वक्त में 2 डिग्री परस्यू करना चाहते हैं, then वो पॉसिबल नहीं होता था। उस समय एक डिस्टेंस एंड एक रेगुलर डिग्री करने की परमिशन थी। इसके अलावा भी बहुत सारे उसमें रूल्स एंड रेगुलेशंस थे जिससे यही हो पाता था कि Students एक समय में एक डिग्री ही परस्यू कर सकते थे। अब न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत UGC ने ये कहा है कि आप एक समय में 2 डिग्री कर सकते हैं, दोनों सेम मोड में, डिफरेंट मोड में कर सकते हैं। That's why it is a very very huge news आपके लिए, आपके फ्यूचर के लिए ये बहुत अच्छा साबित होगा। आप जो एक्स्ट्रा से 2 या 3 साल समय लगाते थे एक सेपरेट डिग्री को करने के लिए, अब वो एक समय में 2 डिग्री आपको कंप्लीट करने को मिल जाएगी एंड दोनों डिग्री का ही फ़ायदा आपको साइमल्टेनियसली मिलेगा। मैं इसको एक बार अच्छे से एक्सप्लेन कर देती हूँ ताकि बच्चों के मन में कोई भी डाउट ना हो। ऑल्सो ये जो UGC ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया है, इसका पीडीएफ भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए बात करते हैं कि इस नोटिस में क्या कहा गया है। तो सबसे पहली बात तो 2 डिग्री हम साथ में कर सकते हैं, ये कहा गया है। इसके अलावा एक चीज़ आपको समझा देती हूँ, जैसे कि आप ट्वेल्थ के बाद Students बैचलर ऑफ एजुकेशन करते हैं, बीएजी करते हैं, अगर वो चाहे तो इसके साथ साथ बीकॉम भी कर सकते हैं। अब बीकॉम जो है वो चाहे तो या तो बीकॉम रेगुलर कर सकते हैं या बीएजी रेगुलर कर सकते हैं, या एक डिस्टेंस एक ऑनलाइन, इस तरह से दोनों साथ में कर सकते हैं। दोनों सेम कॉलेज से या दोनों डिफरेंट कॉलेज से कर सकते हैं। बस ध्यान रहे कि दोनों कॉलेजेस का टाइमिंग एंड क्लासेस साथ में कोलैप्स नहीं होना चाहिए, साथ में आ, उनका टाइमिंग जो है साथ साथ नहीं होना चाहिए, अलग अलग समय पे होना चाहिए। इस बात का आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा आपको पूरी फ्रीडम है कि आप किसी भी कॉलेज से कर सकते हैं, दो सेपरेट कॉलेज से कर सकते हैं, सेम से कर सकते हैं, एक ऑनलाइन एक डिस्टेंस, एक डिस्टेंस रेगुलर, दोनों रेगुलर, हर चीज़ की फ्रीडम आपको यहाँ पे ग्रांट कर दी गई है। तो यहाँ पे आपको समझा देती हूँ कि सेम लेवल की डिग्री ही आप परस्यू कर सकते हैं। जैसे कि आप बैचलर इन आर्ट्स कर रहे हैं, उसके साथ साथ बी कॉम करना चाहते हैं, देन वो अलाउड है। लेकिन अगर आप कहेंगे कि मैं बैचलर इन आर्ट्स करूँगी और उसके साथ साथ मुझे मास्टर इन हिंदी करना है, तो ऐसे नहीं होगा। आप या तो एक समय में दो बैचलर डिग्री परस्यू कर सकते हैं या एक समय में दो मास्टर डिग्री परस्यू कर सकते हैं। आई होप आप समझ गए होंगे। सेम लेवल की जो डिग्रीज होती है उसमें आप दो डिग्री एक समय पे कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि मैंने एक बैचलर डिग्री कर ली, एक एमफिल या मास्टर डिग्री कर ली, ऐसे नहीं होता। सॉरी, एमफिल की तो अब बात नहीं है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में एमफिल को रिमूव किया जाने वाला है। I said it by mistake, masters की बात कर रही हूँ पीजी में। तो ऐसा नहीं है कि मैं अगर बैचलर करना चाहूँ तो साथ में मास्टर्स कर सकती हूँ, या मास्टर्स कर रही हूँ तो मेरा मन है कि मैं एक और सब्जेक्ट में बैचलर करना चाहूँ तो वो कर सकती हूँ। लोअर या हायर डिग्री की बात नहीं है, सेम डिग्री में अगर आप सेम डिग्री में दो डिग्रीज लेना चाहते हैं देन वो अलाउड है। दो डिफरेंट लेवल की डिग्रीज अलाउड यहाँ पे नहीं है। आई होप ये चीज़ आप समझ गए होंगे। तो चलिए एक बार अच्छे से समझाने के लिए आपको मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन भी दिखा देती हूँ। तो जब आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन को ओपन करेंगे तो स्टार्टिंग में नेशनल एजुकेशन पॉलिसीज़ के बारे में एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया जाएगा, उसको आप ध्यान से पढ़ लेना। उसके बाद गाइडलाइंस जो हैं इसको ध्यान से समझना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहला रूल नंबर वन, जैसा कि मैंने आपको बताया कि क्लास की टाइमिंग्स आपस में ओवरलैप नहीं होनी चाहिए। देखा आपने, the program do not overlap with the class timings of the other program. दो डिग्रीज अगर आप कर रहे हैं, दोनों सेम या डिफरेंट कॉलेजेस से कर रहे हैं, ऑनलाइन या डिस्टेंस कर रहे हैं, तो डिस्टेंस की तो खैर बात ही नहीं है, लेकिन अगर रेगुलर कर रहे हैं या ऑनलाइन कर रहे हैं, अगर क्लासेस होती हैं तो उन दोनों डिग्रीज का क्लासेस का टाइमिंग साथ में ओवरलैप नहीं करना चाहिए, अलग-अलग समय पे होना चाहिए। आई होप ये रूल आप समझ गए होंगे। इसके अलावा a student can pursue two academic programs, one in full time physical mode, another in open and distance learning mode. इसकी पहले भी छूट दी गई थी, अभी भी इसको चेंज नहीं किया गया है। ऐसा नहीं है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में इसको रिमूव कर दिया गया, पहले भी अलाउड था, एक रेगुलर एंड एक डिस्टेंस अलाउड था, तो अभी भी इस चीज़ को रखा गया है आ, हमारे गाइडलाइंस में। तो इसका ये मतलब है कि एक रेगुलर डिग्री, एक distance degree ODL learning program mode में या ऑनलाइन प्रोग्राम में अलाउड है। आई होप समझ गए होंगे आप। उसके अलावा तीसरी जो रूल है, डिग्री और डिप्लोमा प्रोग्राम्स अंडर ओडीएल या online mode shall be pursued with only one HEIs which are recognized by UGC Statutory Council Government of India for running programs. तो आप ये समझ लीजिए, पहले भी मैंने आपको बताया है कि जो डिग्रीज आप जहाँ से भी परस्यू करते हैं, ठीक है, जहाँ से भी आप परस्यू करते हैं, इन तीनों गाइडलाइंस में को मैंने अच्छे से पढ़ लिया, मैं समझ गई, यही लिखा गया है, डिस्टेंस करें, रेगुलर करें, ऑनलाइन करें, जहाँ से भी करें, वो यूजीसी अप्रूव्ड होनी चाहिए। यूजी यूनिवर्सिटी अगर यूजीसी अप्रूव्ड नहीं है देन डजेंट मैटर कितनी भी हाई वेटेज की डिग्री है, कितने भी पैसे दे करके अपनी डिग्री को पाया है, अपनी क्लासेस की हैं, कितनी मेहनत की है, कितने मार्क्स लाए हैं, डजेंट मैटर।
अगर यूनिवर्सिटी UGC अप्रूव्ड या UGC के गाइडलाइंस के थ्रू ऑनलाइन अगर UGC ने ग्रांट नहीं किया यूनिवर्सिटी को कि आप ऑनलाइन एंड ओडीएल मोड पे प्रोग्राम्स रन कर सकते हैं, फिर भी कोई यूनिवर्सिटी रन कर रही है एंड उसके अंडर अगर आप अपनी डिग्री लेते हो देन आपकी डिग्री का कोई फ़ायदा नहीं है। ऐसा ही एक इंसिडेंट हुआ था, इसके बारे में मैंने वीडियो बनाई थी, मैंने आपको बताया है कि कौन सी वो यूनिवर्सिटी है जिसको अब अलाउ नहीं किया गया है UGC के द्वारा अपने ऑनलाइन प्रोग्राम को रन करने के लिए, फिर भी उन्होंने किया है एंड बच्चों का फ्यूचर के साथ खिलवाड़ किया है। दैट्स वाई उस वीडियो को भी आप चेकआउट कर लीजिएगा, आप देख लीजिएगा कौन सी यूनिवर्सिटी को मना किया गया, उसका वीडियो का लिंक आई बटन पे मिल जाएगा। इसके अलावा आप समझ ही गए होंगे, these guidelines shall be governed by the regulations notified by the UGC and respective statutory professional council wherever applicable. तो आई होप इसका मतलब आप समझ गए होंगे। तो इसके अलावा ये लिखा गया है, no retrospective benefit can be claimed by the students who have already done two academic programs simultaneously prior to the notification of guideline. तो ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लागू होने के बाद जो बच्चे 2 डिग्रीज करेंगे उनको ही इसका बेनिफिट मिलेगा। इसके पहले अगर बच्चों ने गलत तरीके से 2 डिग्री ले ली है नोटिफिकेशन जारी होने से पहले ही, एजुकेशन पॉलिसी लागू होने से पहले ही, तो उनको इस चीज़ का बेनिफिट नहीं मिलेगा। आई एम रियली सॉरी, ये अलाउड नहीं है। ऑल्सो मैंने आपको एक चीज़ सिखाई, बताई थी अभी कि सेम लेवल की डिग्रीज अलाउड है, जैसे कि एक समय पे 2 बैचलर डिग्री, एक समय पे 2 मास्टर डिग्री इज़ अलाउड, लेकिन एक समय में 2 PhD programs is not allowed. देख लीजिए, it is applicable only to the student pursuing academic programs other than PhD programs. तो इसका मतलब कि बैचलर डिग्री आप कर सकते हैं 2 डिग्रीज एक साथ में किसी भी मोड में, मास्टर डिग्री कर सकते हैं, लेकिन PhD प्रोग्राम डजेंट मैटर कि एक रेगुलर है एक डिस्टेंस में है, पीएचडी आप 2 प्रोग्राम एक साथ नहीं कर सकते हैं, दैट इज़ नॉट अलाउड. तो आई थिंक मैंने आपको अच्छे से बता दिया है, आपको अब इसको रिलेटेड कोई डाउट नहीं आना चाहिए। इसके अलावा कौन सी यूनिवर्सिटी है जो UGC के नियमों का उल्लंघन करके बच्चों को डिग्रीज अवार्ड कर रही थी, तो उसको चेकआउट कर लीजिएगा, कहीं वो थोड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी है, आई थिंक सो कि बच्चों को अभी भी शायद अगर नहीं मालूम है गलती से वो इनरोल कर लेते हैं तो उनका टाइम वेस्ट हो सकता है, दैट्स वाई ज़रूर चेक कर लीजिएगा। तो ये थी हमारे ऑफिशियल नोटिफिकेशन UGC के द्वारा। इग्नू की इन्फॉर्मेशन के साथ साथ मैं यहाँ की भी देते रहती हूँ, बिकॉज ये भी तो हमारे इग्नू के ही अंडर आती है, इग्नू UGC के अंडर काम करता है, बिना UGC के अप्रूवल के इंडिया की कोई भी यूनिवर्सिटी वैलिड नहीं है। इसके अलावा आप ये न्यूज़ भी सुन ही रहे होंगे कि पाकिस्तान से जो स्टूडेंट्स डिग्रीज ले रहे हैं, कैसे भी करके एक्सचेंज प्रोग्राम वगैरह जो चलते हैं, आई डोंट नो पाकिस्तान से कोई डिग्री क्यों लेगा, I don't understand, but still अगर एक्सचेंज प्रोग्राम में कोई थर्ड पार्टी अगर आपको कहती है कि फास्ट प्रोसेस के लिए, जल्दी के लिए आपको वहाँ की डिग्रीज दे दी जाएगी, तो UGC and I C I A I C T E E ने बोला है कि वहाँ के किसी भी डिग्रीज़ को अब इंडिया में प्लेसमेंट नहीं दी जाएगी। दैट्स वाई आप कहाँ से यूनिवर्सिटी, किस यूनिवर्सिटी को चूज़ करते हैं, किस मोड में डिग्री को पाते हैं, ये भी बहुत ज़रूरी है। इस पर एक हमेशा अलर्ट नज़र बनाए रखिएगा। एंड मैं तो हूँ ही आपको इन्फॉर्मेशन देने के लिए। सो दैट्स वाई अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी, अच्छी इन्फॉर्मेशन है ही, तो लाइक ज़रूर करिएगा। ऑल्सो इग्नू के किसी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन को पाने के लिए मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। Thank you. I will see you with the next update. Thanks for watching.